हर चोर का चोरी करने का अपना अलग तरीका होता है और एक तरीके को अपनाने के बाद अगर सक्सेस मिल जाती है तो वो उस तरीके को बार बार रिपीट करता है। एमपी के जबलपुर में पिछले दिनों से चोरी की वारदातें बहुत ज़्यादा आ रही थी। पुलिस को लगातार चोरी की मिल रही शिकायतों के बाद पुलिस ने जांच शुरू की। सात घरों में चोरी के मामले में पुलिस ने जब इन्वेस्टिगेशन करना शुरू किया तो जिस पर्टिकुलर जगह से चोरी की शिकायतें आ रही थी वहां के सीसीटीवी फुटेजेस खंगालिए। इन फुटेजेस में पुलिस को चोर को लेकर एक अहम सुराग मिला, लेकिन वो सुराग कंफ्यूज कर देने वाला था। ये चोर था तो महिलाओं की ड्रेस में, लेकिन हरकतें थी आदमियों वाली। इस चोर ने सलवार सूट पहने हुए थे, लेकिन अगले ही पल ये चोर ऊंची से ऊंची दीवार को आराम से फांद लेता था। जिसके बाद पुलिस ने और बारीकी से इस चोर पर जांच शुरू की तो पता चला कि ये चोर है तो आदमी ही, लेकिन औरत बनकर सलवार सूट पहनकर ये चोरी करता फिरता है, क्योंकि अपनी पहचान ये किसी को नहीं बताना चाहता था। पुलिस ने अपनी इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाते हुए इस चोर को भी अरेस्ट कर लिया है। इस चोर का नाम है खेमचंद संजय भी इसे कहा जाता है। 35 साल की इसकी उम्र है। इसने बताया कि ये पुलिस की पकड़ में नहीं आना चाहता था, इसीलिए ये औरत के भेस में चोरियां करता रहता था।